हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम SOL के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज की सेमेस्टर वन की डेट शीट डिस्कस करने वाले हैं, जिस बच्चे ने 2023 में यूजी कोर्स में नया एडमिशन लिया है। तो आप वीडियो को कम्प्लीटली देखिए, पूरी वीडियो देखिए, तो आपके जितने भी डाउट्स हैं डेट शीट से रिलेटेड वो क्लियर हो जाएंगे। देखिए, डेट शीट डिस्कस करूं उससे पहले एक चीज़ आपको समझाना चाहता हूं। जो बच्चे बीए प्रोग्राम के और बीकॉम ऑनर्स के हैं, उनकी जो डेट शीट है वो एक ही पीडीएफ में सारे सब्जेक्ट्स की डेट शीट आपको मिल जाएगी। और इन दोनों कोर्सेज के अलावा बाकी सारे कोर्सेज के student, BCom programme, BA honours या बीबीए वगैरह कोर्सेज के स्टूडेंट, उनके लिए जो डेट शीट है वो उनको अलग-अलग पीडीएफ डाउनलोड करनी पड़ेगी अलग-अलग सब्जेक्ट की कैटेगरी के अकॉर्डिंग, जैसे एबिलिटी एनहांसमेंट, स्किल एनहांसमेंट या फिर वैल्यू एडेड कोर्स एटसेट्रा या फिर जेनरिक इलेक्टिव। तो अब आप वीडियो को पूरा देखिए और समझिए कैसे, किस तरीके से डेट शीट को समझना है। तो सबसे पहली चीज़ तो हम यहाँ पे आपको बीकॉम ऑनर्स की डेट शीट ओपन कर लेते हैं। इसमें आपको हर एक सब्जेक्ट की डेट मिल जाएगी एक ही पीडीएफ में, एज I earlier repeat. और बीकॉम ऑनर्स के एग्जाम ढाई से साढ़े पाँच बजे के बीच होंगे। याद रखिए दोस्तों, सारे एग्जाम तीन घंटे के नहीं हैं, कुछ पेपर आपके ढाई घंटे के भी होंगे, ठीक है, और हो सकता है कुछ पेपर दो घंटे का भी हो। लेकिन जो ये तीन घंटे का एग्जाम है, इसमें आपका डिसिप्लिन का और जेनरिक इलेक्टिव का पेपर जो है वो तीन घंटे का रहेगा। तो बीकॉम ऑनर्स के एग्जाम सोलह दिसंबर से शुरू हो रहे हैं। इस डेट शीट में कोई भी चेंजेस नहीं है। मैनेजमेंट प्रिंसिपल का एग्जाम है। उसके बाद छः जनवरी को आपका एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्स का एग्जाम है, जिसमें हो सकता है आपने ईवीएस लिया हो या हिंदी लैंग्वेज ली हो या कोई और अगर रीजनल लैंग्वेज है तो वो आपने ली हो। छः जनवरी के बाद अगला एग्जाम आपका तेरह जनवरी को बिजनेस लॉ का है। उसके बाद बीस जनवरी को आपका सेक का एग्जाम है। इन तीनों में से कोई एक सब्जेक्ट आपके पास सेमेस्टर वन में होगा, फाइनेंस या फिर कम्युनिकेशन या रंगमंच। काफ़ी स्टूडेंट ये कंप्लेन कर रहे हैं कि सर इसमें ये कोड गलत है, इग्नोर कर दो कोड को, फिलहाल आपकी ये डेट यही रहेगी, सब्जेक्ट यही रहेगा, एडमिट कार्ड में जो कोड आएगा वो आप कंसिडर कर लीजिएगा। उसके बाद आपका सत्ताईस जनवरी को फाइनेंशियल अकाउंटिंग का एग्जाम है और तीन जनवरी को आपका वैल्यू एडेड कोर्स में कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज या रीडिंग इंडियन फिक्शन या योगा, जो भी आपने चूज करा है, इन चारों में से कोई एक सब्जेक्ट होगा आपके पास, वो एग्जाम आपका तीन फरवरी को है। उसके बाद लास्ट एग्जाम आपका दस फरवरी को है जेनरिक इलेक्टिव का, जिसमें हो सकता है आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स लिया हो या इंग्लिश का जेनरिक सब्जेक्ट लिया हो, जेनरिक फिक्शन या कोई और सब्जेक्ट आपने जेनरिक इलेक्टिव में लिया हो, तो वो एग्जाम आपका दस फरवरी को होगा। इस तरह से बीकॉम ऑनर्स की डेट शीट यहाँ खत्म हो गई। इसके बाद हम बात करते हैं बीए प्रोग्राम की डेट शीट की, और ये बीए प्रोग्राम की डेट शीट से रिलेटेड ही काफ़ी कंप्लेन, काफ़ी क्वेरी स्टूडेंट की आती है।
सबसे पहली चीज़ तो आपका बीए प्रोग्राम का एग्ज़ाम 16 दिसंबर से शुरू हो रहा है। यहाँ पर मैं एक चीज़ सबसे पहले क्लियर कर दूँ, आपकी दो टाइमिंग लिखी होंगी। आपकी एक्चुअल टाइमिंग कौन सी होगी वो आपके एडमिट कार्ड पर ही डिपेंड करेगा। कुछ बच्चों को मॉर्निंग में शिफ्ट कर दिया जाएगा, कुछ बच्चों को आफ्टरनून में, बट एक्चुअल आपकी शिफ्ट कौन सी होगी ये एडमिट कार्ड आने के बाद ही क्लियर होगा, उससे पहले ये चीज़ क्लियर नहीं होगी। तो इस चीज़ को सबसे पहले आप लोग समझ लीजिए। तो अब पहला पेपर आपका आ रहा है 16 दिसंबर को। जी हाँ, 16 दिसंबर को आपका पहला पेपर है और जो सब्जेक्ट्स 16 दिसंबर की डेट को रखे गए हैं वो सारे सब्जेक्ट किसी और डेट पर भी रखे गए होंगे। किस तरीके से वो मैं आपको दिखाता हूँ। 16 दिसंबर की डेट आपने देख ली। अब मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ, अभी अभी पूरी डेट शीट मैं एक्सप्लेन करूंगा, थोड़ा सा आप लोग वेट कीजिए। ये देखिए, 16 दिसंबर के अलावा 13 जनवरी को भी ये सारे पेपर्स रखे गए हैं। ठीक है, सिर्फ एक शायद हो सकता है इकोनॉमिक्स का ना हो, लेकिन सारे पेपर रखे जाएंगे। तो इकोनॉमिक्स का है वैसे यहाँ पर इंट्रोडक्टरी माइक्रो इकोनॉमिक्स, और ये ऊपर भी 16 दिसंबर में भी था, ये रहा माइक्रो इकोनॉमिक्स। तो अब आपका बोलोगे बच्चों सर ये दोनों पेपर दो अलग अलग डेट्स पर हैं, अब हम क्या करें? अब आपके पास दो सब्जेक्ट होंगे डिसिप्लिन के, हालांकि तीन सब्जेक्ट डिसिप्लिन के होते हैं बीए प्रोग्राम में, एक आपका मेजर को होता है, दो माइनर के होते हैं। तो जो ये दो सब्जेक्ट होंगे हिस्ट्री या पॉल साइंस या इकोनॉमिक्स या जो भी है, इसको अल्फ़ाबेटिकल रूल में फॉलो करा जाता है। जैसे अगर आपके पास एजुकेशन या इकोनॉमिक्स है तो इसमें इकोनॉमिक्स पहले आता है, तो इकोनॉमिक्स का एग्जाम आपका 16 को होगा और फिर एजुकेशन का एग्जाम आपका 13 जनवरी को होगा। या फिर आपके पास मैथमेटिक्स या पॉलिटिकल साइंस है तो इसमें एम पहले आता है, मैथमेटिक्स का एग्जाम आपका 16 का होगा और पॉल साइंस का एग्जाम आपका 13 को होगा। लेकिन एक बात और सुनते चलिए, कई बार अल्फ़ाबेटिकल रूल एडमिट कार्ड में फॉलो नहीं करा जाता। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस है, तो कई बार कई बच्चों का पॉलिटिकल साइंस का एग्जाम पहले हो जाता है और हिस्ट्री का बाद में हो जाता है। तो हो सकता है आप बाद में कंप्लेन करो कि सर मेरे दोस्त के पास सेम सब्जेक्ट्स हैं, उसका हिस्ट्री का एग्जाम किसी और डेट पर है एडमिट कार्ड में, मेरा किसी और डेट पर है। तो इसमें कोई भी पैनिक क्रिएट करने वाली बात नहीं है। तो जो भी आपके पास सब्जेक्ट्स हैं माइनर में, आप यहाँ पे कंसिडर कर लीजिएगा। एक पेपर आपका उसमें से 16 को होगा और एक पेपर आपका उसमें से 13 जनवरी के बीच होगा। अभी जो तीसरा वाला सब्जेक्ट है डिसिप्लिन का, उसके ऊपर भी हम आएंगे। एबिलिटी इन्हांसमेंट का पेपर 6 जनवरी को रखा गया है। ठीक है, टाइमिंग यहाँ पे देख लीजिए कितनी बजे की टाइमिंग है, ढाई घंटे का पेपर होगा ईवीएस या जो भी आपने एबिलिटी इन्हांसमेंट में चूज़ किया है। अब वो हिंदी लैंग्वेज भी हो सकती है। उसके बाद अगला सब्जेक्ट आपका डिस, ये डिसिप्लिन वन भी ये मैं डिस्कस कर चुका हूँ। उसके बाद अगला सब्जेक्ट आपका स्किल इन्हांसमेंट का है, जिसमें फाइनेंस, कम्युनिकेशन या रंगमंच होगा। अगर ये कोड गलत है तो फिलहाल इसको इग्नोर कीजिए। ये पेपर आपका 20 जनवरी को होगा। अगेन शिफ्ट आपके एडमिट कार्ड में मेंशन हुई हुई मिल जाएगी। फिर आप यहाँ पे देखिए, इस डिसिप्लिन सब्जेक्ट की मैं बात कर रहा था, ये जो सब्जेक्ट है ये सिर्फ इसी दिन रखा गया है 27 जनवरी को। इनमें आपके पास एशियन सोसाइटी अगर आपने चूज करा है history as a major subject, या एलिमेंट्स ऑफ डिस्क्रीट मैथमेटिक्स है, यहाँ पे एजुकेशन का है, ठीक है। तो ये जो सब्जेक्ट है दोस्तों ये सिर्फ 27 जनवरी को रखा गया है, तो इसमें से कोई एक सब्जेक्ट आपके पास ज़रूर होगा, तो आप इसके अकॉर्डिंगली देख लीजिएगा। उसके बाद बीए प्रोग्राम में वैल्यू एडिड कोर्स का एग्जाम 3 फरवरी को रखा गया है। इन चारों में से कोई एक सब्जेक्ट आपके पास होगा, ठीक है। उसके बाद आपका जेनरिक इलेक्टिव, जिसमें मोस्टली बच्चों के पास इंग्लिश होगा या हिंदी होगा, वो एग्जाम 10 फरवरी को रखा गया है, ठीक है। शिफ्ट आपके एडमिट कार्ड से क्लियर हो जाएगी। तो ये बीए प्रोग्राम की डेट शीट हो गई। अब यहाँ पे बारी आती है हमारी बीकॉम प्रोग्राम की। बीकॉम प्रोग्राम के सबसे पहले हम मेन सब्जेक्ट समझते हैं। जी हाँ, बीकॉम प्रोग्राम के सबसे पहले हम मेन सब्जेक्ट समझते हैं। तो ये बीकॉम रेगुलर एनसीएफ और SOL वाली जो पीडीएफ है, ये वाली पीडीएफ हमने ओपन करी है, ठीक है। रेगुलर SOL और एनसीएफ जहां लिखा हुआ है। तो बीकॉम प्रोग्राम के जो मेन तीन सब्जेक्ट हैं, इसके पहला एग्जाम 28 दिसंबर को बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का है, फिर 3 जनवरी को बिजनेस लॉ का है, फिर 9 जनवरी को फाइनेंशियल अकाउंटिंग का एग्जाम है। तो ये सारे तीन मेन एग्जाम हो गए बीकॉम प्रोग्राम के। इसके अलावा बीकॉम प्रोग्राम में जो आपका 15 जनवरी है, 15 जनवरी को स्किल इन्हांसमेंट कोर्स का एग्जाम होगा। बीकॉम प्रोग्राम SOL के बच्चों का ये आफ्टरनून में होगा, जिसमें आपके पास फाइनेंस, कम्युनिकेशन या रंगमंच का पेपर होगा, ठीक है। अच्छा, अब बीकॉम प्रोग्राम में जो वैल्यू एडिड कोर्स है, इसका एग्जाम 17 जनवरी को होगा, ढाई से साढ़े चार बजे के बीच ये एग्जाम होगा। इन चारों में से कोई एक सब्जेक्ट आपके पास होगा। और जो हमारा बीकॉम प्रोग्राम में एबिलिटी इन्हांसमेंट कोर्स है, इसमें आपका जो एग्जाम रहेगा वो अगेन आफ्टरनून शिफ्ट में रहेगा। ये 10 जनवरी को एग्जाम रहेगा। मैंने हो सकता है सीरीज क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में डेट्स आपको नहीं बताई हूँ, लेकिन मैंने सारी डेट्स आपको बता दी, चाहे वो स्किल वाले सब्जेक्ट की हो, वैल्यू एडेड कोर्स की हो, या एबिलिटी इन्हांसमेंट की हो, या तीन मेन सब्जेक्ट की हो। तो ये वाला एग्जाम आपका एबिलिटी इन्हांसमेंट का, जिसमें आपके पास ईवीएस या कोई लैंग्वेज सब्जेक्ट हो सकता है, वो पेपर आपका रखा जाएगा ये आफ्टरनून शिफ्ट में। और जो SOL के स्टूडेंट हैं उनके पास अगर ईवीएस है तो ढाई से साढ़े पाँच, ढाई से पाँच बजे के बीच आपका एग्जाम होगा। और लास्टली एक पेपर और बचता है बीकॉम वाले बच्चों का, जो कि है जेनरिक इलेक्टिव का। वो जेनरिक इलेक्टिव का पेपर आपको देखने के लिए ये जेनरिक इलेक्टिव की पीडीएफ डाउनलोड करनी है। अब जेनरिक इलेक्टिव में सेमेस्टर वन का जो जेनरिक इलेक्टिव का एग्जाम दिखा रहा है इस पीडीएफ के अंदर, वो 21 दिसंबर को है। अब आपका मॉर्निंग में होगा या आफ्टरनून में होगा, या आप इस पीडीएफ में देख लीजिएगा। मोस्ट लाइकली बीकॉम के बच्चों का जो एग्जाम जेनरिक इलेक्टिव का होता है वो आफ्टरनून में ही होता है, तो एक बार इससे आप कंपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। सब्जेक्ट्स यहाँ पे बहुत सारे आपको दिखेंगे। मेनली बीकॉम प्रोग्राम में जेनरिक इलेक्टिव में या तो हो सकता है आपके पास इंग्लिश फ्लुएंसी हो या हिंदी का सब्जेक्ट हो।
ठीक है, तो वो आप अपने अकॉर्डिंगली इसमें देख लीजिएगा। लैंग्वेज वाला सब्जेक्ट ये देखिए ढाई से साढ़े पाँच बजे के बीच होते हैं, तो जिसमें देखिए इंग्लिश फ्लुएंसी आ गया, यहाँ पे हिंदी आ गया। तो मोस्ट लाइकली ये इसी टाइम पर आपका और इसी डेट पर बीकॉम प्रोग्राम जेनरिक इलेक्टिव का एग्जाम होगा सेमेस्टर वन का। ये बीकॉम प्रोग्राम की डेट शीट हो गई। इसके बाद हमारी बारी आती है बीए ऑनर्स में इंग्लिश, पॉल साइंस, इकोनॉमिक्स की डेट शीट और साइकोलॉजी की डेट शीट, और आपका बीबीए और बीएमएस की भी जो डेट शीट है वो इसी पीडीएफ में आपको मिलेगी। BA honours regular and SOL, इसको आप डाउनलोड करोगे तो इसमें आपके पास जो पहली डेट रखी गई है सेमेस्टर वन की वो 26 दिसंबर रखी गई है। अब इसमें आप अपनी डेट्स देख लीजिएगा, बीएमएस और बीबीए की डेट्स और सब्जेक्ट्स ये रहे। 26 दिसंबर को इनका पेपर होगा, मॉर्निंग में ही होगा। इकोनॉमिक्स ऑनर्स का पेपर आप इंट्रोडक्टरी माइक्रो इकोनॉमिक्स का होगा। इंग्लिश ऑनर्स में लिटरेरी स्टडीज़ का पेपर होगा 26 दिसंबर को, और पॉलिटिकल साइंस का भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा देखने को, अंडरस्टैंडिंग पॉलिटिकल थ्योरी। 26 दिसंबर के बाद अगला पेपर सेमेस्टर वन का इन लोगों ने रखा है 1 जनवरी को, ठीक है। और जो भी डिसिप्लिन सब्जेक्ट आपके पास हैं आपके कोर्स के अकॉर्डिंग वो देख लीजिएगा। जैसे इकोनॉमिक्स ऑनर्स में ये वाला सब्जेक्ट रखा गया है, इंग्लिश ऑनर्स में यूरोपियन क्लासिकल लिटरेचर है, और भी सब्जेक्ट होंगे। पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स में आपका आइडिया एंड इंस्टीट्यूशनल है, ये आपका रखा गया है। और 3 जनवरी को जो डिसिप्लिन का थर्ड पेपर है वो आपका रखा गया है बी ए बी ए ऑनर्स और बी एम एस और बी बी ए जैसे कोर्सेज का। ये हो गए आपके तीन main subject B A honours, B B A और बी एम एस वाले कोर्सेज के। इन तीन सब्जेक्ट्स के अलावा जेनरिक इलेक्टिव की पीडीएफ अगेन आप यहाँ से डाउनलोड करोगे, ये वाली पीडीएफ, इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लोगे और जो भी आपने जेनरिक इलेक्टिव में सब्जेक्ट चूज करा है सेमेस्टर वन में वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। मोस्ट लाइकली 21 दिसंबर को जेनरिक इलेक्टिव का एग्जाम रहेगा, यानी कि बीए ऑनर्स का पहला पेपर यही वाला रहेगा जेनरिक इलेक्टिव का। अगेन मैंने क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में डेट शीट को नहीं समझाया है, तो आप इसके अकॉर्डिंगली देख लीजिएगा। इसके अलावा हम बात करते हैं जो बीए ऑनर्स में जो वैल्यू एडिड कोर्स है उसका एग्जाम 17 जनवरी को रखा गया है एसओएल के बच्चों का, ठीक है, मॉर्निंग शिफ्ट में। वैल्यू एडिड कोर्स में ये कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज या रीडिंग इंडियन या योगा वाला सब्जेक्ट ये जो है। इसके अलावा जो बीए ऑनर्स में आपके पास स्किल इन्हांसमेंट में सब्जेक्ट हैं उनका पेपर साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे के बीच पंद्रह जनवरी को रखा गया है, ठीक है। और, और इसके अलावा जो एबिलिटी इन्हांसमेंट है ऑनर्स कोर्सेज में, इनका मॉर्निंग शिफ्ट में एग्जाम होगा 10 जनवरी को। इसमें आपके पास ईवीएस हो सकता है एबिलिटी इन्हांसमेंट में, या कोई और हिंदी लैंग्वेज भी हो सकती है। तो ये एग्जाम मॉर्निंग शिफ्ट में 10 जनवरी के बीच कंडक्ट होगा। और जेनरिक इलेक्टिव और मेन सब्जेक्ट की पीडीएफ मैं आपको या डेट्स मैं आपको समझा चुका हूँ। तो यही डेट शीट थी दोस्तों आपकी SOL के सेमेस्टर वन के स्टूडेंट की। I hope ये वीडियो आपको यूजफुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you.